प्रिय विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर गीताराम शर्मा, Haridev Joshi, राजकीय कन्या महाविद्यालय बांसवाड़ा। आज पुरुष सूक्त पर चर्चा करते हैं या कहिए पुरुष सूक्त का पारायण करते हैं। तो जैसा कि परंपरा है, जब हम सूक्तों का अध्ययन करते हैं या परीक्षा में कोई भी मंत्र जब आता है, तीन बातें हैं उस मंत्र के विषय में हमारे ध्यान में रहना चाहिए कि यह ऋग्वेद के किस मंडल का कौन सा सूक्त है। पुरुष सूक्त है ना, ये ऋग्वेद के दसम मंडल का नब्बेवां सूक्त है, लिखा है ना इसमें, ऋग्वेद के दसम मंडल का नब्बेवां सूक्त है ये। इसके ऋषि नारायण हैं, देवता पुरुष है जिसके विषय में इसका वर्णन है, और इसमें सोलह मंत्र हैं, पंद्रह में अनुष्टुप है। अनुष्टुप क्या यह है कि प्रत्येक पाद में आठ आठ वर्ण होते हैं। तो देखते हैं, सहस्रशीर्षा पुरुषः सहस्राक्षः सहस्रपात् स भूमिगुं स भूमिगुं विश्वतो कृत्वात्यतिष्ठदशांगुलम। ये मैंने जो वैदिक पंडित पाठ करते हैं उस विधि से कर दिया है। परीक्षा की दृष्टि से इसको अनुष्टुप की दृष्टि, अनुष्टुप जैसे पढ़ा जाता है ना, सहस्रशीर्षा पुरुषः सहस्राक्षः सहस्रपात् सबूमिगुं सर्वतो सर्वतो भृत्वा अतिष्ठदशांगुलम। किसी किसी पुस्तक में विश्वतो है और किसी किसी पुस्तक में सर्वतो पाठ है, ठीक है। तो इसमें पुरुष का वर्णन है। वस्तुतः इस ये जो सूक्त है इसमें जगत नियंता या पूरे ब्रह्मांड को एक परमात्म शक्ति के रूप में देखा गया है। पूरे ब्रह्मांड को परमात्म शक्ति के रूप में देखा गया है। तो जिसको हम कहते हैं कि ये जो पूरा ब्रह्मांड है ना, यह परमात्मा का स्वरूप है, इसी को हम विराट रूप कहते हैं। तो एक तरह से पूरे ब्रह्मांड को सर्वम खलु इदम ब्रह्म, यह जो कुछ दिखाई दे रहा है यह ब्रह्म ही है, यह परमात्मा ही है। तो इस रूप में पूरे विराट को एक पुरुष मान करके और पूरे विराट को, पूरे ब्रह्मांड को परमात्मा के रूप में देखा गया है, पूजा गया है, ध्यान किया गया है। तो क्या कहते हैं ऋषि? सहस्र शीर्षा पुरुष, यह जो विराट पुरुष है ना, ये सहस्र शीर्षा है। वैसे पारंपरिक जब वेद पाठ होता है तो शाह को ख बोलते हैं, सहस्र शीरेखा ऐसे बोलेंगे। तो सहस्र शीर्षा, सहस्राणी शीर्षा, शीर्षाणी या शिरांसी यस्य स शीर्षा पुरुष, वह विराट पुरुष हजार सिरों वाला है। अर्थात जितने भी सिर हैं ना, वो सब चूंकि सब ब्रह्म रूप ही हैं, सब जितने भी प्राणी जगत है वह सब परमात्मा रूप है। तो जितने भी सिर हुए परमात्मा के रूप हुए, तो हजारों सिरों वाला है। अर्थात ये जो हजारों सिर है ना, वे यहाँ पर हजार शब्द उपलक्षण है। उपलक्षण है संकेत। हजार का मतलब यहाँ पर एक हजार की संख्या नहीं है, हजार का मतलब बहुत, हजार संख्या ना कहते हैं अरे हजार हाथ, मतलब अधिक संख्या का संकेत है ये। तो पुरुष हजारों सिर वाला है, अर्थात अनेक सिरों वाला है। सहस्राक्ष, सहस्र माने हजार, अक्षिणी आंखें हैं जिसकी, हजारों आंखों वाला है। सहस्र पादा, सहस्त्रः पादा, हजारों पैरों वाला है, समझे ना। अर्थात वो कोई एक व्यक्ति नहीं है। हजारों सिर वाला मतलब जितने भी सिर प्राणियों के हैं वो सब, मतलब सभी प्राणियों की का सामूहिक जो रूप है ना, वही विराट पुरुष है। तो ये कहिए कि संपूर्ण प्राणियों की जो सामूहिक सत्ता है उसी को विराट कहते हैं। तो संपूर्ण प्राणियों में कुल मिला के हजारों सिर हैं, अर्थात कोई भी प्राणी परमात्मा से भिन्न नहीं है। सिया राम में सब जग जानी भक्ति संप्रदाय में यही बात सब जगत को परमात्मा के रूप में देखकर इसी यही मंत्र है, यही सूक्त है, जिसके आधार पर सर्वात्मवाद एक ही अनेकता में एकता, अनेक ही एक है। तो वह हज़ारों सिर वाला है, हज़ारों आँखों वाला है, हज़ारों पैरों वाला, अर्थात अनेक विराट जो पुरुष है, वो हज़ारों सिरों वाला, अनेक सिर वाला, अनेक आँखों वाला, अनेक पैरों वाला, सबभूमि विश्वतो मृत्वा, वह चारों ओर से, सब ओर से भूमि को व्याप्त करके, अर्थात पूरी भूमि पर वो व्याप्त है। सारे धरती पर जितना भी जीवन है वो सब उसी का रूप है। लेकिन केवल धरती पर है इतना ही नहीं है, वो अतिष्ठ दस अंगुल, दस अंगुल इससे ऊपर भी है। दस अंगुल मतलब, दस अंगुल का मतलब ये भी उपलक्षण है, अर्थात बहुत पर्याप्त मात्रा, दस अंगुल, दस अंगुल मतलब कुल अंगुल दस होते हैं, तो अर्थात बहुत इतने हजारों आंखें, हजारों सिर, हजारों भुजाएं, हजारों पैर के रूप वाले प्राणियों के रूप में रह करके भी उसकी सत्ता केवल धरती तक सीमित नहीं है, वह बहुत सारा हिस्सा उसका धरती से ऊपर है। मतलब जो ज्ञात है वो बहुत कम है, बहुत सारा उसका अज्ञात है। अर्थात जो दिखाई दे रहा है, चल रहा है, सुनाई दे रहा है, जो सोच रहा है, विचार रहा है, उससे भी ज़्यादा अंश वो है जो अज्ञात है। यही दशांगुलम का अर्थ है। ऐसा वह पुरुष है। सहस्रतीर्खा पुरुष सहस्राक्ष सहस्रपात सभूमिगुं विश्वतो वृत्वा अतिष्ठ दशांगुलम। दशांगुलम ये जो वेद है ना, इसमें जो अनुस्वार है दशांगुलम, दशांगुलम, अम्मा इसको इसलिए बोलते हैं, वेद में यही परंपरा है बोलने की। ऐसे करके ये प्रथम मंत्र हो गया। पुरुष एवेदं सर्वं यद्भूतं यच्च भाव्यम् उतामृतत्वशेषानो जदन्येनातिरोहति। पुरुष एव इदं सर्वम, इदं सर्वम, यह जो दृश्यमान जगत है ना, यह जो दिखाई दे रहा है, यह पुरुष ही है। पुरुष से भिन्न कुछ नहीं है। यदभूतम, यह जो दिखाई दृश्यमान वर्तमान में जो दिखाई दे रहा है ना, अनेक रूपों में, अनेक नामों में, अनेक आकार प्रकारों के में, तो अनेक नाम रूप जाति क्रियात्मक सत्ताओं के रूप में ये जो दिखाई दे रहा है जगत, ये सब विराट पुरुष ही है, ये परमात्मा ही है। यही नहीं, ये तो भूतम, इससे पहले जो हो चुका है, अर्थात वर्तमान में जो है वह पुरुष, जो था वह पुरुष, भाव्यम जो होगा वह भी पुरुष। अर्थात वर्तमान के सभी प्राणी समुदाय उस विराट के ही अवयव हैं। भूतकाल के सभी प्राणी समुदाय उस विराट का अवयव है और जो आगे होने वाला है भाव्यम, वह भी उस विराट का ही अवयव है। तो पुरुष ही है यह जो है, जो भूत जो हो चुका है और जो होने वाला है। उत अथवा अमृतत्व से ईशानो, इतना ही नहीं, ये अमृत का ईशान है, अमृत का स्वामी। अमृत का मतलब यहाँ पर अमृत का व्याख्या का टीका का दो अर्थ किए हैं। यह जलों का स्वामी है, क्योंकि जल से जीवन विकसित हुआ, तो यही जीवन का आधारभूत तत्व है। अथवा अमरता का स्वामी है, अर्थात देव देवताओं का भी स्वामी यही है। अमरता, अमरतत्व का देने वाला भी यही पुरुष है, परमात्मा ही है। अर्थात देवता ऐसे भिन्न नहीं है, सभी देवताओं के रूप में यह पुरुष ही है। सारा जड़ चेतन जो वर्तमान कालिक, भूतकालिक और भविष्यकालिक जगत है, वह तो इसका रूप है ही। देव शक्तियां भी इसी के रूप, देव शक्तियां भी इसी का रूप है। और उत अमृतत्व से ईशान यद अन्नेन अतिरोहति, और ये अन्न से और बढ़ता है। भोग्य पदार्थ, अन्न, अन्न का मतलब भोग्य पदार्थ, अन्न का मतलब वह अशन आदि भोग्य वस्तुएं, उनसे ये बढ़, अतिरोहति, उनसे बढ़ता है। अर्थात जैसे जैसे भोग्य पदार्थ, भोग्य पदार्थों के माध्यम से भोग्य पदार्थ होते हैं, उसे अतिरोहति, ये और बढ़ जाता है। अर्थात जो कोई भोगता है और जो जो भोगता है, जो जो भोग्यों को भोगता है, वह उसी का, उसी के रूप में हो जाता है। अर्थात जैसे जितने भी प्राणी कुल मिलाकर के भोग्य के माध्यम से जो कुछ भी संसार बढ़ता है, वह सब विराट पुरुष ही है, वह सब परमात्मा स्वरूप ही है। एतावा, इस समय अनुष्टुप छंद है, है ना। एतावानस्य महिमा तो जायांश पुरुषः पादोस्य विश्वा भूतानि त्रिपादस्यामृतं दिवि। मैं इसको श को ख बोलता हूँ, क्योंकि वैदिक पाठ में स शकार को खकार बोला जाता है। एतावान अस्य महिमा, इस विराट पुरुष की एतावान महिमा, ऐसी महिमा है।
ऐसी महिमा मतलब इतनी महिमा है क्या? नहीं, जायांश पुरुष, यह विराट पुरुष इस जो जो वाणी से जो महिमा कही गई है ना, इससे भी जायान, इससे भी ज़्यादा बढ़कर है, ऊपर है। एतावान से महिमा तो एतावान अस्य महिमा, इसकी यह महिमा है, अतो इससे भी अधिक जायान पुरुष पुरुष इससे भी ज़्यादा बढ़कर के है। पादों से विश्वभूतानी, या ये कहिए, देखिए यहाँ भी कितनी सांकेतिक भाषा है। माना कल्पना करें कि इस पुरुष के चार पैर हैं तो सारा ये जो भुवन समुदाय है, पादों से विश्वाभूतानी, इसका पूरा दृश्यमान जगत समुदाय है, वो तो एक पैर में है मतलब बहुत सीमित से अंश में है। ये सब उपलक्ष्य संकेत हैं। एक मतलब ऐसे मान लो चार भाग हैं तो एक भाग में तो पूरा चतुर्थांश में तो आ गया पूरा भुवन समुदाय जिसकी बात किए रहे हैं, जो भू, जो भूतकालिक, भविष्यकालिक और वर्तमानकालिक प्राणी समुदाय आ गया। और त्रिपाद अस्य अमृतन अमृतंत भी, और इसके तीन पैर अमृत में है, स्वर्ग में है। कुल मिलाकर के क्या कहना चाहते हैं ऋषि? ऋषि कहना चाहते हैं कि इसकी जितनी महिमा हम बता रहे हैं, आपको लग रहा होगा भूतकाल भी यही, वर्तमान काल में पैदा होने वाला भी यही, वर्तमान सब कुछ यही है, लेकिन क्या वो ये तो क्या इतना ही है? बोले नहीं नहीं, ये जो बताया है ना भूतकालिक, वर्तमान कालिक, भविष्यकालिक प्राणी समुदाय, वो तो इसके एक पैर एक हिस्सा है, चतुर्थांश है इसका। तीन हिस्से तो अज्ञात हैं, स्वर्ग में हैं, तीन पैर तो उसके स्वर्ग में हैं, अमृत में हैं। ऐसा जो है ये है। त्रिपादोर्ध उदयित पुरुषः पादो सेया भवत् पुनः ततो विश्वं विक्राम शासनानसन तीन यह पुरुष त्रिपादोर्ध पुरुष उदयित पुरुष, यह पुरुष तीन पादों से युक्त ऊर्ध्व जगत जगत से ऊपर है। त्रिपाद ऊर्ध्व पुरुष है यह पुरुष तीन पैरों से युक्त जो अज्ञात पुरुष है, विराट पुरुष है, वह ऊर्ध्व है, अर्थात हमारी इन इंद्रियों की पहुंच में नहीं है। पादों से या भवत पुनः, पादों से या भवत पुनः, और इसका जो एक पाद है, चौथाई है ना, एक पाद है, उसमें विश्वं विक्राम जितने भी जितने भी असन भोजन करने वाले और अनशन भोजन नहीं करने वाले, अर्थात जड़ चेतन सब एक पैर में व्याप्त हो गए हैं। तीन पैर में तो अज्ञात है, एक हिस्सा इसका भोजन करने वाले और भोजन नहीं करने वाले, अर्थात जड़ और चेतन आदि प्राणी समुदाय से युक्त है।